असलाम अलेकुम, वेलकम टू सुमया इंगलिश प्राइमरी स्कूल, सब्जेक मैक्स, स्टांडर्ड फॉर, चैप्टर नमबर वन, जोमेट्रिकल फीगर, बच्चो ये चैप्टर है, जोमेट्रिकल फीगर में, जोमेट्रिकल फीगर जुनू ना, रेक्टेंगल, एंगल इस फॉर्म, वेरवर टू लाइंग्स मिट, एक एंगल कब बनता है, जब दो लाइंग मिलती है, ओके, दे एंगल बिट्विन दे टू हैंड अफ़ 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 लॉक, त्री अफ़ लॉक और नाइन अफ़ लॉक इस राइट एंगल, यहां पर देखो, एंगल, राइट एंगल केसे फॉर्म होता है, यहां 3 o'clock, तीम बज रहे हैं और इस वाच, इन सेकेंड वाच, 9 o'clock, दूसरी घड़ी में 9 बज रहे हैंगल, तो यह जो 3 o'clock और 9 o'clock जो हो राइट, जो एक एंगल फॉर्म हुआ है, लुक इड यह, इसे कहते हैं, यह शेप को कहते हैं, राइट एंगल, ओके स्टुडट, नाओ, स्टेकेंड इस, वेन दिस्टेंस बेविन दे टू हैंड अफॉर्म बज रहे हैंगल, यहां पर देखो, यहां डाउन, यह जो है, यहां पर जो 2 हैंड है, वाच के, बढ़ी के जो पाटे हैं, उसका डिस्टेंस जो है, वो कम हो गया है, है ना, तो इसे कहते हैं, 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 इसे जो थोड़ा बहुत दिस्टेंस बढ़ जाता है, Look at here See, यह This is obtuse angle Okay, here This is acute angle Second one is right angle And this is obtuse angle Okay, इधर distance बढ़ गया है यह right angle से जादा distance है इसे कहते है, obtuse angle Okay, student Have you understood till here? Now, our next is Circle, look at here Circle, है ना बच्चो? Circle is what? We draw circle with compost box With a coin 1 रुपे के coin से Bowel, bowl से घर में प्याले बगया रहते है उससे draw करते हैं And circle, round shape चाहिए रहता है उनको Okay, now here in the center Center के से कौन? O बना है, देखो बच्चो Here O is given in the center So, this is center Okay Circle में हमें कौन सी line को क्या बुला जाता है? O देखना है तो यहाँ पर center क्या है? O है याने डाउट और D, E D, E जो line है यह D and E यह line जो draw हुई है उससे कैता है? Cod What we are called? Cod Now next Here B, C B and C जो O को पास करते लगी है Okay What we are saying that? Diameter यह क्या है? Diameter Okay And here A, A and O A, O जो है यहाँ पर देखो A और O जो है वो क्या है? Radius Okay Now here also some are given First one is center This one is center This is chord This is diameter And this is Radius So have you understood this chapter till here? Thank you student Have a good day